नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है ABHYAAS AGRI ACADEMY के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जो IBPS-AFO का एग्ज़ाम होता है, इसमें agriculture स्टूडेंट की जो मेजर प्रॉब्लम है कट ऑफ निकालना, इंग्लिश का कट ऑफ निकालना। तो इसके लिए एक बेस्ट सोल्यूशन है हमारे पास में दोस्तों, क्योंकि लास्ट ईयर बहुत सारे बच्चों का ये कहना था कि हमारी प्रिपरेशन agriculture की बहुत अच्छी थी, हाँ मेरे यहाँ भी पढ़ते थे, agriculture की प्रिपरेशन बहुत अच्छी थी, लेकिन उनका इंग्लिश का कट ऑफ निकलना मुश्किल हो गया, इंग्लिश का कट ऑफ नहीं निकल पाया। और कट ऑफ ज़्यादा कितना है, दो तीन नंबर, ठीक है। और जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे रहते हैं उनके साथ तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इंग्लिश की। और जो agriculture के दूसरे एग्जाम होते हैं वहाँ भी इंग्लिश आती है, सब जगह वो इंग्लिश आना कंपलसरी हो गई है। तो दोस्तों, हम इंग्लिश का एक FOUNDATION COURSE लेकर आ रहे हैं, जहाँ पर आपको जीरो से लेकर टॉप लेवल तक हर एग्जाम के लिए पढ़ाया जाएगा। एक ही कोर्स के अंदर, अलग-अलग कोर्सेज नहीं है, एक ही कोर्स में आपको agriculture के जितने भी COMPETITIVE EXAM है सबका पढ़ाया जाएगा। मेन फोकस AFO पर रहेगा, क्योंकि आने वाले समय में अभी एक ही जॉब है हमारे पास में AFO, तो उस पर मेन फोकस रहेगा। यहाँ पर सारे जो हमारे इंग्लिश का पूरा ग्रामर पढ़ाई जाएगी, ठीक है, जो भी हमारा IBPS-AFO का सिलेबस होता है उसके अकॉर्डिंग पढ़ाया जाएगा, या फिर दूसरे एग्जाम में जो भी सिलेबस आता है उसको भी कवर किया जाएगा, ठीक है। ये जो बैच है हमारा मंडे से यानी कल 18 अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है एप्लीकेशन पर। आप इस बैच को परचेज कैसे कर सकते हैं? ABHYAAS AGRI ACADEMY application को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। अब आपके दिमाग में होगा सर हमको डेमो भी लेना है, तो हमने इसके पहले 5 डेमो यूट्यूब पर लाइव पढ़ाए थे, आप वहां पर देख सकते हैं। ABHYAAS AGRI ACADEMY का जो यूट्यूब चैनल है वहां पर आपको डेमो नाउन के 5 लेक्चर आपको मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप डेमो देख सकते हैं कि मैम कैसा पढ़ाती हैं। तो अब आपको मैं मैम से इंट्रोड्यूस कराती हूँ कि मैम ने कि क्या-क्या एग्ज़ाम क्वालिफाई किए हैं, ठीक है, किस तरह से पढ़ना है, स्ट्रेटेजी के रखना है, ताकि अपना इंग्लिश का कट ऑफ निकल जाए। आइए ma'am.
Hello and I welcome you all to ABHYAAS AGRI ACADEMY। मैं हूं वैष्णवी शुक्ला और पिछले पाँच दिनों से अगर आप लोग पढ़ रहे थे तो आप सभी लोग मुझसे जुड़े हुए थे, है ना। मैंने आपको नाउन पढ़ाया था, मैंने उसमें आपको प्रैक्टिस भी करवाई थी। देखिए, मेरा नाम तो आपको पता ही है, वैष्णवी शुक्ला है। मैंने कई सारे एग्जाम्स में 20 आउट ऑफ 20, 50 आउट ऑफ 50 स्कोर किया है। रिसेंटली मैं आई बी ए सी आई ओ का इंटरव्यू दे के आई थी, बट हार्ड लक उसमें सिलेक्शन नहीं हुआ, लेकिन उसमें इंग्लिश के पोर्शन में मेरा 20 आउट ऑफ 20 स्कोर था। मैं थोड़े, अ, काफ़ी टाइम पहले से पढ़ा भी रही हूँ, ठीक है। और बेस्ट पार्ट ये है मेरे साथ दोस्तों कि मैं बहुत ज़्यादा, अ, अ, बूढ़े टीचर्स में से नहीं हूँ, क्योंकि जो बूढ़े टीचर्स होते हैं वो एग्ज़ाम देते नहीं हैं, ठीक है। उससे प्रॉब्लम क्या होती है कि एग्ज़ाम में क्या पैटर्न चेंज हुआ है, क्या नहीं हुआ है, क्या नई चीज़ें पूछी जा रही है, क्योंकि आपको भी पता है कि हर साल कुछ अपडेट होता है, ठीक है। तो मैं क्या करती हूँ कि बच्चों को, अ, कंटेंट अच्छा डिलीवर कर पाऊँ, इसलिए मैं एग्जाम्स भी देती हूँ, अ, इसलिए ताकि एक्सपीरियंस रहे मुझे कि पेपर में पूछा क्या जा रहा है, ठीक है। तो ऐसा भी कुछ नहीं होगा कि मैं आपको ओल्ड पैटर्न पे पढ़ाऊंगी, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जब भी हम टॉपिक को ख़त्म करेंगे, जैसे यूट्यूब में भी हमने टॉपिक को ख़त्म किया तो आखिरी क्लास में आप देखना कि मैंने आपको प्रैक्टिस भी करवाई थी नाउन में।
प्रैक्टिस क्यों ज़रूरी है कि भाई थ्योरी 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 तो हमने पढ़ ली, लेकिन पता कैसे लगे कि हमें आने भी लग गया है या फिर पेपर में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, तो उसके लिए हमें टॉपिक वाइज प्रैक्टिस भी ज़रूरी है जो मैंने वहाँ पे आपको करवाई थी। एज वेल एज इस कोर्स में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यह है कि जो चीज़ें मैं बोर्ड पर लिखती हूँ, आई मीन जो भी पीपीटीज लेके आती हूँ, जो कंटेंट आता है वो एज इट इज़ आपको नोट्स के फॉर्मेट में मिलेगा, ठीक है। तो ओवरनाइट रिवीजन के लिए वो आपके लिए बेस्ट हो जाएंगी। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, इंग्लिश में स्कोर आप बहुत अच्छा ना कर पाएँ तब बहुत दुख नहीं होता। दुख कब होता है? जब आपका agriculture या बाकी के पार्ट्स बहुत अच्छे हैं लेकिन इंग्लिश में आपका कट ऑफ भी ना निकले। आप अगर कायदे से पढ़ना चालू करो ना एकदम प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ, तो कट ऑफ तो आपका सोते सोते निकले। उसका रीज़न बताती हूँ। फॉर एग्जाम्पल आप देखो पांच क्वेश्चन भी नहीं बनेंगे, क्या ऐसा होता है कभी कि आपने इतनी मेहनत की और आपसे पांच क्वेश्चन भी ना बने? ठीक है, ग्रामर के तो पांच बन जाएंगे ना, चलो कॉम्प्रिहेंशन नहीं संभल रहा, ठीक है, अभी करंट स्थिति की बात कर रही हूँ, पढ़ने के बाद तो सब संभल जाता है, ठीक है, बहुत अच्छा स्कोर आएगा। अब आपने अगर पांच क्वेश्चन बनते हुए कर लिए है ना, आपको पता है कि हाँ ये सही है और पांच क्वेश्चन कर लिए, तो बेटा उससे आगे बढ़ते क्यों हो? जब पता है कि पांच सही हैं और पांचों जब सही होके जाएंगे तो आपको पता है कि बैंकिंग में डेविएशन होता है, यानी एक्यूरेसी का वेटेज होता है, तो जब डेविएशन फॉर्मूला लगेगा ना तो उस पांच के आपको लगभग सात से आठ नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो आप गलती क्या करते हैं कि आप, क्योंकि देखो अब इंग्लिश ऐसा सब्जेक्ट है कि उसमें आंसर तो लाना नहीं है, मैथ में तो क्या है कि गुणा भाग करके उत्तर लाना होता है, अभी आंसर नहीं आया तो अपन तुक्का नहीं मारेंगे, ठीक है, कि हमारा अठारह आ रहा है उधर अड़तालीस लिखा है तो फिर क्या तुक्का देंगे। लेकिन इंग्लिश में हमें क्या लगता है, नहीं नहीं यार कर देता हूँ, सही होगा सही होगा, वो मोह छूटती नहीं है, ठीक है। तो पहली चीज़ ये करना है कि मोह छूटने की प्रैक्टिस करनी है, यानी टेस्ट सीरीज अभी से आपको लगाना चालू करना है। और टेस्ट सीरीज लगाने में सबसे पहला काम क्या सीखना है, स्किपिंग। स्किपिंग क्या होता है, एक आर्ट होता है, ठीक है। स्किपिंग सबसे नहीं आती, क्वेश्चन स्किप करना सबसे नहीं आता, वो एक आर्ट होता है। तो जब मैं प्रैक्टिस सेट्स लगवाऊंगी ना तब आपको ये भी सिखाऊंगी कि क्वेश्चन स्किप कैसे करने होते हैं, ठीक है। अब आप कहोगे मैम आप तो कह रहे हो ठीक है स्किप कर दूं, पर कैसे पता लगे कौन से को स्किप करना है, किस सिचुएशन में स्किप करना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जब आप सीखोगे, बहुत सारी पेपर सॉल्व करने की मेथड होती है। मैंने आपको बताया कि दो स्टूडेंट होंगे, दोनों बराबर मेहनत करते होंगे, एक को सिर्फ देसी तरीका पता होगा क्वेश्चन सॉल्व करने का, आई मीन पेपर में जो है एग्जाम में सॉल्व करने का, और दूसरे को स्मार्ट तरीके पता होंगे। तो वो भले ही दोनों को बराबर नॉलेज है, लेकिन जिसको तरीके पता है वो बहुत ज़्यादा अच्छे नंबर लाएगा। उसका कारण ये है कि ये जो आपका पेपर होता है ना, ये सिर्फ आपका नॉलेज टेस्ट नहीं करता, ये बहुत सारी चीज़ें टेस्ट करता है। जैसे आप पेपर में पैनिक तो नहीं हो रहे, आपको नॉलेज कितना है, आपकी स्पीड कितनी है, आपका पेपर करने का तरीका स्मार्ट है या नहीं। ऑफिसर बन के जाएंगे तो क्या सन सैंतालीस के ढर्रों पे आप जो है अपने डिसीजंस लेंगे या काम करेंगे? नहीं ना, थोड़े स्मार्ट आपसे तरीके चाहिए, इसीलिए उन्होंने एज लिमिट रखी है। एक सर्टेन एज लिमिट क्यों रखी जाती है? क्योंकि उन्हें नया टैलेंट चाहिए, नए बच्चे चाहिए जो कि नए तरीके से चीज़ें यानी कि प्लान्स को एग्जीक्यूट करें या प्लान्स बनाए। तो पेपर में भी जो आपकी टेस्टिंग होती है ना वो, अब जैसे देखो मैथ है, मैथ में क्या परसेंटेज का क्वेश्चन आपसे टेंथ क्लास में भी सॉल्व हो जाता था, सेम क्वेश्चन जो आप आज कर रहे हैं। फर्क क्या आया है? तरीका। अब आप कैसे करते हैं? अब आप शॉर्ट मेथड से करते हैं। सिमिलरली इंग्लिश में भी होता है बेटा, दसवीं क्लास का बच्चा भी आपका पेपर सॉल्व कर सकता है, लेकिन आपके पेपर सॉल्व करने और उसके पेपर सॉल्व करने में ज़मीन आसमान का अंतर होगा। जिस क्वेश्चन में वो तीन मिनट लगाएगा उसको आप तीस सेकेंड में सॉल्व करके आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो अपन को सीखना क्या है? पहली चीज़ अपने को अपना बेस बनाना है। फाउंडेशन का मतलब क्या होता है? बेस। यानी इस बैच में हम सबसे पहले बेस बनाएंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और बनता है वो ग्रामर से, ठीक है। तो अपन ग्रामर से शुरू करेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट वोकैब होती हैं जो हर पेपर में हर पैसेज में डाल दी जाती हैं, वो बताऊंगी। कुछ आपको antonyms, synonyms, I mean vocab का ही पार्ट होता है वो, ठीक है। Idioms and phrases, one word substitutions, ठीक है, प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस जो भी होगी, है ना। कॉम्प्रिहेंशन कैसे करते हैं, है ना। कॉम्प्रिहेंशन के अंदर बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं, जैसे पैसेज हो गया, क्लॉज टेस्ट हो गया, सेंटेंस रीअरेंजमेंट हो गया, या जिसको आप पैरा जंबल्स बोलते हो, ये सारी चीज़ें। तो इनको करने की क्या अप्रोच होनी चाहिए, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम इस कोर्स में सीखेंगे। और अगर आपको मेरा डेमो चाहिए तो जैसा कि सर ने बताया कि पाँच वीडियोज़ डले हुए हैं और पाँच वीडियोज़ बहुत, मतलब बहुत ज़्यादा होते हैं, मोर देन सफिशिएंट होते हैं किसी को भी जानने के लिए, ठीक है। तो आप पूरा का पूरा तसल्ली कर लेना, इसके बाद आप चाहें तो मेरे साथ तैयारी कर सकते हैं। अच्छा, अब ये बैच कब से आ रहा है? तो सर ने आपको बता दिया, कल से आ रहा है, यानी मंडे से आ रहा है, ठीक है। इस बैच में एक खास बात समझो अभी इनरोल करने के लिए, एक्चुअली दो खास बातें समझो। पहली, पहला होता है भाई पैसे, ठीक है। तो पैसे यानी टॉप फिफ्टी में आ गए तो आपको डिस्काउंटेड मिलेगा। ये प्राइस दिख रही है आपको, तो जो फिफ्टीन हंड्रेड है ना वो ट्वेल्व हंड्रेड हो जाएगी आपकी, ठीक है। और आपको पता है कि बैंकिंग के फील्ड में यानी एएफओ के फील्ड में फिफ्टीन हंड्रेड का इंग्लिश का कोर्स मिलना is, I mean even twelve hundred का कोर्स मिलना इज़, you know, आप सोच भी नहीं सकते हो, क्योंकि चार चार पाँच पाँच हज़ार के कोर्सेज चलते हैं, ठीक है। तो हमने ये थोड़ा you know economy friendly रखा है ताकि जो भी हर गांव के, शहर के हर बच्चे हमसे जुड़ सकें और हर बच्चा पढ़ सके, अफोर्ड कर सके, ठीक है। जो कि I think कि हर कोई कर सकता है ना। बारह सौ रुपये एक साल की वैलिडिटी के लिए आपको कोर्स मिल रहा है, नोट्स मिल रहे हैं, टीचर मिल रहा है जिससे किसी भी वक्त डाउट आप पूछ सकते हैं किसी भी तरीके का, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो I think more than sufficient हैं इस प्राइस पे। और दूसरी चीज़, अगर आप जल्दी जुड़ेंगे तो देखो क्लास तो चालू हो जाएगी, ठीक है। अब आप अगर जुड़ रहे हो दस दिन बाद, तो दस दिन बाद यानी आपके लगभग दो टॉपिक निकल चुके होंगे। और बेटा मैंने कहा है कि मैं आपको सीक्वेंस में पढ़ाऊंगी, यानी पहले क्या टॉपिक पढ़ना होता है ये भी फिक्स होता है, फिर क्या टॉपिक पढ़ना होता है ये भी फिक्स होता है। क्यों? क्योंकि हर एक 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 चीज़ जुड़ी होती है। जैसे मैथ्स में आपको सी I S I लगाने से पहले, डिस्काउंट लगाने से पहले क्या बताया जाता है? आपको बताया जाता है परसेंटेज या फिर रेशियो एंड प्रोपोर्शन। क्यों? क्योंकि वो आपका बेस होता है, ठीक है, और वहीं से सारे टॉपिक्स रिलेट करते हैं। जैसे मैंने आपको पहला टॉपिक क्या पढ़ाया, नाउन, क्योंकि वो बेस है, वहां से धीरे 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 सब आपस में सारे टॉपिक जुड़े होंगे। तो अगर आप लेट ज्वाइन करेंगे तो आपके दो टॉपिक छूट जाएंगे। ऑल्दो रिकॉर्डिंग में पढ़े रहेंगे, उनको आप कभी भी देखिए, किसी भी तरह से देखिए, लेकिन अगेन प्रॉब्लम वही है कि अगर डाउट आता है तो पुराने टॉपिक्स का कैसे पूछूंगा, ठीक है। तो इसलिए आप थोड़ा सा समय का भी ध्यान दीजिए, है ना। और बस मेरे पास तो इतनी बातें थी आपसे करने के लिए। अपन कल मिलते हैं और कल से पढ़ाई चालू करते हैं, ठीक है। सर से आप थोड़ा और बात करिए।
ठीक है, आप एक बार जुड़िए मेरे साथ। जैसे आपने agriculture तो देखा ही है, agriculture आप पढ़ते हैं मेरे साथ में, आपको कुछ भी डाउट नहीं आता। ऐसे ही मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि आपको इंग्लिश में भी बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। जिन लोगों का पिछले एक दो साल से इंग्लिश के कारण ही रुक रहा है कि सर इंग्लिश नहीं निकल रही, बाकी हम सब कुछ कर लेंगे, तो ये मेरी गारंटी कि आपकी इंग्लिश इस बार निकल जाएगी, इंग्लिश नहीं रुकेगी। तो आप एक बार हमारे साथ जुड़िए, ये कोर्स परचेस कीजिए और पढ़ना चालू कीजिए। ये इसकी जो वैलिडिटी है वो वन ईयर की, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाएगा तब तक इस कोर्स की वैलिडिटी है। आपका एग्जाम इंटरव्यू नहीं होता तब तक ही आपके पास ये कोर्स अवेलेबल रहेगा। ठीक है, आई होप आपको सारी चीज़ समझ आई होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद।